अभी हम जिंदा हैं।
नमस्कार, खुशामदीद। Nazariya Ek Zariya के इस सेगमेंट में हम आज बढ़ते कोरोना संक्रमण, देश में हो रही लापरवाही और सरकार की बात करेंगे। भारत में कोरोना आए लगभग डेढ़ साल हो गया है। 2020 में बढ़ते संक्रमण को देखते हुए सरकार ने राष्ट्रीय स्तर पर लॉकडाउन लगाया था। तब विपक्षी दलों के नेता इस डिसीजन का विरोध कर रहे थे और एक तरीके से उनका विरोध जायज था। जहां तक हमारी बात है, हम शुरू से ही लॉकडाउन का सपोर्ट कर रहे थे, पर हर डिसीजन की तरह वो लॉकडाउन का डिसीजन भी बिना प्लानिंग के लगाया गया था, जिस कारण शहरों से हमें प्रवासी नागरिकों का पलायन दिखा। कुछ तस्वीरें और वीडियोस इतने दर्दनाक थे कि हम सब असमर्थ और असहाय महसूस कर रहे थे। तब भारत का हर इंसान इन मजदूरों की मदद करना चाहता था, उनके दर्द को कम करना चाहता था, पर लॉकडाउन, दूरी और तंग हालात के कारण बस दुआ कर रहा था कि वो मजदूर जो शहरों से घर वापस जा रहे हैं वो अपने मंजिल तक सुरक्षित पहुंच जाएं। कई लोग खुशकिस्मत थे जो इन लोगों की मदद कर पाएं, पर सरकार हाथ पर हाथ धरे तमाशा देखती रही। लॉकडाउन में कई घर, बिजनेस, जिंदगियां और परिवार तबाह हुए, पर लॉकडाउन से ये हुआ कि संक्रमण का दर कम हुआ और फिर धीरे-धीरे हम थोड़ी पाबंदियों के साथ घर से निकलने लगे, काम पर जाने लगे। ऐसा लगा कि देश वापस अपनी पटरी पर आ चुकी है और पूरे रफ्तार के साथ दौड़ने को तैयार है, पर कोरोना खत्म नहीं हुआ था। हम कोरोना के दूसरी लहर को टालने में कामयाब तो हुए, पर हमारा ये मानना कि दूसरी लहर से हम बच गए हैं, ये हमारी सबसे बड़ी गलती थी। हमने जीत की खुशी जीत के पहले मनानी शुरू कर दी। देश को वैक्सीन के तौर पर उम्मीद की किरण दिखी। हम निश्चिंत हो गए कि हमने कोरोना को हरा दिया है। अगर ये एक आम आदमी की सोच होती तो कोई बड़ी बात नहीं होती, क्योंकि हम आम आदमी की ज़िंदगी भूख से शुरू होती है और पेट भरने पर ख़त्म होती है। हमारे सपने इतने होते हैं कि चाहे जितनी मेहनत करनी पड़े हम करेंगे, बस उम्मीद ये होती है कि मेहनत के बदले हम अपना पेट भर सके और एक सुनहरे कल का सपना देख सके और आने वाले परेशानियों के लिए तैयार रह सके। इसमें लज्जा की कोई बात नहीं, क्योंकि हम जो पैसे कमाते हैं उसी पैसे से हम सरकारी बाबुओं और नेताओं की सैलरी और पेंशन देते हैं कि जब हम अपने परिवार को संभालने में बिजी हैं वो देश को संभाल सके। ये 2020 तक का रिकैप था। पर सवाल ये है कि आज जो हालात बने हैं उनके लिए जिम्मेदार कौन है? हम आम लोग जो लापरवाह होकर सड़कों पर घूम रहे थे, या सरकार जो इलेक्शन के लिए हमें सड़क पर उतार रही थी? डर तो बिहार के भी इलेक्शन में था और हम तब भी इलेक्शन के खिलाफ थे, क्योंकि हम जैसे नासमझ नौसिखिए भी ये समझ सकते थे कि इलेक्शन में भीड़ उमड़ती है और यही भीड़ कोरोना की सबसे बड़ी ताकत है। पर शायद समय हमारे साथ शतरंज का खेल खेल रहा था, जहां हम जीतते दिख रहे थे। हमने वैक्सीन बना ली थी। मोदी जी का जो सपना था कि हम आत्मनिर्भर भारत बनाएंगे, वो साकार होता दिख रहा था। और हम सिर्फ आत्मनिर्भर ही नहीं हुए, बल्कि अन्य देशों की मदद भी कर रहे थे। जहां अमीर और विकसित देश कोरोना से हारते दिख रहे थे, वहीं भारत, जहां जनसंख्या और हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर सबसे बड़ी चुनौती है, वो कोरोना से जीतता दिख रहा था। और शायद इसीलिए हमारे नेता बेफिक्र होकर इलेक्शन में लग गए और कोरोना को पूरी तरह भूल गए। ऐसा नहीं है कि कोरोना भारत में बचा नहीं था, देश में तब भी केसेस आ रहे थे, पर उससे ज़्यादा लोग रिकवर कर रहे थे। और जैसे ही हमारी सरकार और जनता डिस्ट्रैक्ट हुई, कोरोना धीरे-धीरे पैर पसारना शुरू कर चुकी थी। अब ऐसा नहीं है कि लोगों ने इस पर नोटिस नहीं किया, लोग सरकार की लापरवाही का मजाक उड़ा रही थी और सरकार भी ट्विटर और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर कोरोना की चेतावनी दे रही थी, पर जमीनी तौर पर वो खुद कोरोना से डरना बंद कर चुकी थी और इस महामारी से मुंह फेर चुकी थी। यहाँ हम सरकार की ही नहीं, पूरी नेता मंडली की बात कर रहे हैं। जब हम ये कहते हैं कि सरकार को आपसे नहीं सिर्फ आपके वोट से मतलब है, वोट मिल जाने के बाद वो आपकी बात करना तो छोड़िए, वो आपके बारे में सोचते तक नहीं। देश में आए दिन केसेस बढ़ रहे थे, पूरे देश में ऑक्सीजन की किल्लत नजर आ रही थी और हमारे नेतागण बंगाल, आसाम, तमिलनाडु, पुडुचेरी, केरला और यूपी में वोट बटोरने में लगे थे। जब हम लगभग 3000 करोड़ की मूर्ति बनवा सकते हैं तो क्यों नहीं पूरे देश में ऑक्सीजन प्लांट लगवा सकते थे? मतलब कि ये तो पिछले साल ही समझ आ गया था ना कि कोरोना पेशेंट्स को वेंटिलेटर, ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर और ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है, तो क्यों नहीं हम इसके लिए ये तैयार हो सके। यहाँ क्यों नहीं आत्मनिर्भर भारत की झलकी देखने को मिली? शायद इसलिए इस सरकार ने जुमलेबाज सरकार का खिताब अपने नाम किया है। जब आपके घर इस महामारी और लॉकडाउन में उजड़ रहे हैं, तब सरकार भव्य सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट बनाना चाहती है, जिसके लिए लागत लगभग बीस हजार करोड़ की है। जब केरला अपने स्टेट में ऑक्सीजन प्लांट लगा सकती थी, जो पूरे स्टेट के लिए काफ़ी है और लागत भी सिर्फ साठ करोड़ की, तो क्या बाकी राज्यों के पास ये पैसे नहीं थे? कहाँ गया पीएम केयर फंड का पैसा? क्या सरकार ने उस पैसे को बंगाल में सतहत्तर सीट जीतने में खर्च कर दिया? हम तो बस यही समझाना चाहते हैं कि नेताओं की चापलूसी, जी हजूरी और गुणगान गाना बंद करें। ये काम अंधभक्तों को शोभा देता है। आप समझदार हैं क्योंकि आप हमारा वीडियो देख रहे हैं। आप जानते हैं कि देश में कुछ गड़बड़ तो है जो देश की मीडिया नहीं दिखा रही, और आप हम जैसे नौसिखिए और इंडिपेंडेंट पत्रकारों से उम्मीद लगाकर बैठे हैं। हम वादा करते हैं कि हम आपकी उम्मीद को कायम रखेंगे और कुछ दिनों की अनुपस्थिति के लिए माफ़ी मांगते हैं और बहाने में फैमिली इमरजेंसी का यूज़ कर रहे हैं।
अब आते हैं लापरवाही की तरफ। ऐसा नहीं है कि जनता भी दूध की धुली हुई है, हमसे भी गलतियां हुई है। हम मास्क पहनना भूल जाते हैं क्योंकि मास्क घर पर भूल गए होते हैं, मास्क पॉकेट में रह जाता है, खाना खाने के लिए मास्क हटाया था, बात करने में दिक्कत होती है। कोरोना अब रहा कहाँ, तो गलती हमसे भी हुई है, पर इसी गलतियों से बचने के लिए तो हम टैक्स देते हैं कि हम कोशिश करेंगे कि हम सतर्क और आदर्श नागरिक बनकर रहें, और अगर कोई भूल चूक हो जाए तो सरकार बैठी है ऊपर हमारा ख्याल रखने के लिए। अब सरकार की बात तो हम बता ही चुके हैं, उनसे उम्मीद करना मतलब कि पत्थर में भगवान ढूंढने जैसा हो गया है। तो आप अपना ख्याल खुद रखें और ध्यान रहे कि अगर आपको या आपके परिवार को कोई सिम्टम दिखे तो टेस्ट कराएं। पॉजिटिव आना कोई अपमान की बात नहीं है और ना ही डरने की बात है अगर शुरुआती दौर में पता चल जाए तो। इसलिए कोशिश करें कि जब भी डाउट हो एक बार श्योर हो जाएं। अब बात करते हैं कोरोना के फ्रंट लाइन वर्कर्स की। तो डॉक्टर्स, नर्सेस, सफाई कर्मचारी, पत्रकार और प्रशासन को जितना धन्यवाद बोला जाए उतना ही कम है। इतना समझिए कि अगर आप आज तक कोरोना से अछूते रह गए हैं तो इसका श्रेय इन्हीं लोगों को जाता है। दुख तो इस बात का है कि इस लड़ाई में कितने कोरोना वॉरियर्स अपनी जान गंवा चुके हैं, हमें ये तक नहीं पता। हम तो बस इतना कर सकते हैं कि इनको या इनके परिवार को जैसे हो सके वैसे मदद करें। कुछ लोग भले ही कोरोना वॉरियर्स ना हो या इस उपाधि के दायरे में नहीं आते हो, पर वो ऐसे मुश्किल के घड़ी में भगवान का रूप बनकर समय-समय पर लोगों को मदद करते रहे हैं। पिछले साल ऐसे मसीहा में सोनू सूद बहुत प्रचलित हुए और वो अपना अच्छा काम आज तक कर रहे हैं। पर कुछ कहानियां हैं जो लोगों तक नहीं पहुंच पाती। हम कोशिश करेंगे कि ऐसी कहानियां आने वाले समय में आपके साथ जरूर साझा करें। अब मेरे नज़रिए से भारत में जो ये हालात हुए हैं उसके लिए हम और हमारी लापरवाह सरकार जिम्मेदार है। अगर हम अपनी जिम्मेदारी समझते और सरकार अपनी ताकत को, अपनी जीत का डंका रैलियों में सुनाने की जगह आपदा को ख़त्म करने में लगाते तो शायद भारत में आज कुछ और ही कहानी होती। सोचिए कि पाकिस्तान जैसे देश हमें मदद करने की बात कर रहे हैं। अभी के समय में हर एक मदद कीमती है और उनके सद्भावना की हम कदर करते हैं, पर यह ज़रूरी है कि हम एक बार आईने में देखें और ये पूछें कि क्या हमारे दिन ऐसे आ गए हैं कि अब हमें पाकिस्तान और चाइना जैसे देशों की मदद लेनी पड़ रही है। क्या इसी आत्मनिर्भर भारत की कल्पना हम कर रहे थे? क्या यही अच्छे दिन हैं? एक बात और, मोदी जी ने ये तो कहा था कि हमें आपदा में अवसर ढूंढना चाहिए, पर इसका फायदा शादी करने वाले खूब उठा रहे हैं। एक बात समझाइए कि क्या ज़रूरत है परेशान और हताश हुए लोगों को नगाड़े की आवाज़ सुनाकर ये बताना कि आज मेरे यार की शादी है। एक तो नगाड़े वाले भी अलग प्राणी होते हैं और दिल्ली के तो अलग लेवल के हैं। हम उनके काम का अपमान नहीं कर रहे। हम मानते हैं कि दिन भर मेहनत करने के बाद वो थोड़ा ही कमा पाते हैं, पर सिर्फ दो बंदे अपने नगाड़े के दम पर पूरे मोहल्ले को तबाह कर देते हैं। गलती उनकी नहीं है, गलती शादी करने वालों की है कि वो चाहते हैं कि नगाड़े वाले पूरे जोर के साथ बजाएं ताकि बीमार, फ्रस्ट्रेटेड या डिप्रेस्ड हुए लोग और परेशान हो सके। हमारा ये कहना गलत होगा कि अभी के समय में शादी नहीं होनी चाहिए। पता नहीं ये कोरोना कब तक हमारे साथ रहेगा। हम तब तक के लिए प्रजनन की प्रक्रिया को नहीं रोक सकते और कानूनी तौर पर प्रजनन के लिए शादी या निकाह जरूरी है। जिनको नहीं पता, प्रजनन का मतलब रिप्रोडक्शन होता है। हम बस यही सलाह देंगे कि अभी कोर्ट मैरिज किया जा सकता है, बिल्कुल शांत तरीके से, जहां ज़रूरत भर के लोग ही आएं। इससे ये होगा कि आपके पैसे बचेंगे जो आने वाले समय में आपके ही काम आएंगे। और अगर आपको राजशाही शादी, वो भी रीति रिवाज के साथ करने का शौक है, तो आप ये हालात सुधरने के बाद भी तो कर सकते हैं। अगर आपकी शादी से संक्रमण फैल गया और कुछ लोग मर गए तो उस शादी को आप एक शुभ शादी कैसे मान सकते हैं? तो कृपया कोरोना प्रोटोकॉल को फॉलो करें। कोशिश करें कि घर से बाहर ना निकलें, क्योंकि आप बीमार पड़कर ना सिर्फ अपने आप को परेशान करेंगे बल्कि अपने परिवार को और इस देश में सबसे कम मिलने वाले लोग जो कि हेल्थ केयर वर्कर्स हैं उनको भी मुसीबत में डाल रहे हैं। देश लड़ रहा है, आप भी इसका हिस्सा बने। ये जंग लड़कर नहीं, घर बैठकर जीती जाएगी। तो घर पर बैठें, परिवार वालों से घुले मिले, सोशल मीडिया यूज़ करें, मूवी देखें, नए स्किल्स सीखें और कुछ ना करें, क्योंकि ये जंग हम कुछ ना करके ही जीत सकते हैं। जी आज की वीडियो में इतना ही। हमारी बातों से अगर आप सहमत हैं तो हमारे चैनल Nazariya Ek Zariya को सब्सक्राइब करें। अगर कोई सजेशन, रिक्वेस्ट या डिमांड हो या अपना नज़रिया बताने के लिए कमेंट करें। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और इस नज़रिया को लोगों तक पहुंचाने के लिए शेयर करें। हमारे साथ लगातार जुड़े रहने के लिए आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर फॉलो करें। हमारे सोशल मीडिया का हैंडल ऊपर कोने में और लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। जी धन्यवाद।